अलो स्टुडेंट्स, वेलकम तु माई चैनल नौलेज पॉइंट्सुडेंट्स, आज हम आपके लिए भेरी इंपॉर्टेंट्स क्वेस्टन्स, क्लास टेंथ के लिए, सम इंपॉर्टेंट्स प्रोम आरे सगरवाला आर्डी सर्मा, जो है प्रिजेंट करने जा रहे हैं, औ अफ टू ट्रेंगिल्स पर, उसी का यूज करके स्टुडेंट्स, आज के सारे प्रोब्लेम्स को बनाने हैं, और एंगिल बाइसेक्टर करम का, भी यूज में भी पॉसेबल होगा, शुदेंट्स आज का फर्स्ट क्वेस्टन है, इन ए ट्रेंगल ABC, AB equal to AC, and D is A, point on AC such that, BC square is equal to AC into DC, रूख that BT equal to BC, Students, first of all, ट्रेंगल ABC, आइसोसेलस ट्रेंगल जो है, बना लेते हैं, और AC पर एक point D ले लेते हैं, Given a start करते हैं, लिखना, Given, इन ट्रेंगल ABC, जो भी दिया रहता है, यानि first of all दिया है, AB और AC equal, Second दिया है कि, D is A, point on कौन सा side, AC side पर, such that भी दिया है कुछ, BC square equal to AC into DC, इसके आगे two proof लिखना है, BD and BC को equal दिखाना है, इसके आगे का portion है proof, और यहाँ से ट्रेंगल ABC और DBC को similar दिखाना है, इन ट्रेंगल, ABC, एन ट्रेंगल, ABC, DBC का इनल C common है, और ABC का A, और यहाँ देखे, DBC का, जो B है, वहाँ पर ABC का A आजाएगा, और जहाँ A है, वहाँ पर B आजाएगा, BDC, sorry, यहाँ D आजाए, BDC, ओके, BDC, तो यहाँ पर B आजाएगा, अब यहाँ पर देखें कि, यूज क्या करना है, तो इंगल C और इंगल C जो है, वहाँ common angle है, आज दूसरा है, BC अपोन क्या लेना है, DC, देखें, BC अपोन BC, और उसके आगे लेना है, AC अपोन BC, BC, AC अपोन BC, आखिर यह कहां से लिए, तो given से, given क्या है, BC square, equal to AC into DC, और यही से निकाल लिया, हमने, BC अपोन DC निकाल लिया, देखें, BC, एक BC और एक DC यहां ले आए, दूसरा AC, दूसरा AC अपोने, एक AC और दूसरा BC यहां आगे है, और तब जाकर के, यह दोनों triangle ABC और BDC, यह similar लिखा जा सकता है, criteria लिख दीजिए, by, S, A, S, similarity, अब इसके आगे, इसके तीनों side का ratio equal कर दीजिए, यहां से AB लिजिए, यहां से BT लिजिए, इधर से BC लिजिए, तो उधर से DC, और इधर से AC, तो इधर से DC, लेकिन जरूरत है हम को किसका, देखिए, AB by BD, जरूरत है, और AC by BC का, क्योंकि BD से BC को equal करना है, AB, AC equal है दिया हुआ, इसको आप cancel कर दीजिए, यहां लिख करके, AB और AC equal है, तब जाकर के, यह one और one, cross multiplication में हो गया, BD और BC equal, और यहां लिख दीजिए, hands proved, तो इंदम simple और easier तरीका से, आपने question number one को proved कर दियो, आगे चलते हैं, question number two में है, two right triangles, ABC, BBC, R only, drawn only, not R only, same hypotenuse BC, तो चलिए BC लेते हैं, hypotenuse, और यहां से 90 डिग्री बनना है, यह 90 डिग्री, आए एक दूसरा, ओके, यह भी 90 डिग्री है, अब नाम हुआ, ABC, यहां A, यहां B, यहां C, यहां D, B, C, दोनों के halfotenuse जो हैं, और करता है कि, AC और B, D, दोनों intersect जो करते हैं, दखें यहां, उनके नाम है P, आपको दिखाने, AP into, PC equal to, BP into PD, यह segment है, यह जो है, AC के segment हुए, जिनका product हुआ, आए B, D के segment हुए, जिनका product, फस्ट आप ओल लिखे, गिव है, A, B, C, and D, B, C, R, 2 क्या है, राइट ट्रेंगेल्स, राइट ट्रेंगेल्स है, with same hypotenuse, दोनों का एक ही hypotenuse है, ओके, BC, यहाँ से, देखे, यह B, A, C, that is क्या हो जाए, hypotenuse के सामने वाला साइट होता है, B, A, P, और equal to angle CDP, दोनों 90 degree हो जाएगा, ओके, और क्या है कि, A, C, B, A, C लिखे, B, A, C और यहाँ, जो है, B, D, C, B, D, C, यानि CDP, अब A, C, और A, C, और B, D, जो है, intersect कहां करता है, intersect at P, अब यहाँ से लिखे, to prove, क्या होगा, A, P, into PC, यह होगा, B, यह, B, P, into, हा, P, proof, मैंने बताया लिए है, similarity criteria to triangle से, हम इन problems को, जो है, solve कर रहे हैं, तो, इन triangle, A, P, B, हम similar करने जाए, इन triangle, A, P, B, and triangle, A, के बदले, D, P, C, जहां से angle A, और angle D, जो है, यह, 90 degree है, और, A, P, B, angle, A, P, B, यह, जो है, angle, D, P, C, के बराबर है, ओके, यह vertical, यह opposite angle के नाम से जाना जाता है, जब ही, दो, line segment, इंटरसेक्ट करता है, है, तो, point of intersection पर opposite angle का नाम होता है, vertically opposite angle, और इस आधार पर triangle, okay, triangle A, A, P, B, similar triangle D, P, C, यह हो गया, criteria by, A, A similarity criteria, similarity, और उसके बाद क्या हो जाएगा, कि इनके criteria से आपको, जो है, similar होने के बाद, जो sides है corresponding, यानि, A, P, और, by, D, P, is equal to, इनके लिजे, देजे, A, P, by, D, P, इनके लिजे, B, आप, इनके लिजे, B, P, तो, C, P, क्या हो इसका लिख दिजे, region corresponding, okay, sides of, similar, triangular, proportional, similar, triangles, are, proportional, लिखने से concept clear हो जाएगा, और, A, P, C, P का product cross multiplication करने से, equal आ जाएगा, D, P, D, P, यानि, B, P, into, B, P, into, D, P, को PD भी आप लिख दो, और, यहाँ लिख दो, enhance, truth, तो, students आपने देखा, कि, very easier method से, यह आपके सामने दो प्रॉब्लेम्ज, जो similarity criteria, base पर जो है, students, question number three है, integral, A, B, C, angle, A, C, B, 90, okay, A, C, B, 90, CD, perpendicular, A, A, B, आपको दिखाना है, CD, S, Q, जो है, ना, वह, क्या हो जाएगा, B, D, into, A, D, S, students, देखे, यहाँ पर आपके पास, तू, ट्रेंगे, सॉरी, टू, अंगल्स, बनते हैं, जो, राइट एंगिल हैं, ACB, वहां हमने तो पार्ट में एंगल 1 एंगल 2 लिख दिया, आई ये हो गया आपका 3, हम सबसे पहले गीवन की बात करते हैं, और जो जो दिया रहता है, a statement or question में लिखते हैं, तो ABC एक ट्रेंगल है, ABC is A, okay triangle, in which one of the angle ACB, एक ही एंगल भोता ही है, right angle, and one another statement CD perpendicular AB दिया, अगेन क्या है, to prove CDA square equal to BD into AD, अब यहां से आगे proof में आते हैं, एक section है proof का, final section, अब we have, क्या है, कि एंगल ACB, जो दो पार्ट में बटा है, तो एंगल ACB 90, तो एंगल 1 प्लास एंगल 2 भी 90D, और फिर इंटर एंगल BCD में जाएंगे, जहां पर कि क्या है, एंगल BDC 90 डिग्री पहले से है, क्योंकि CD perpendicular है, AB पर, यह given से, तो एंगल BDC पलास एंगल 2 पलास एंगल 3, यह तीनों एंगल का साम 180 डिग्री, और यह 90 डिग्री पलास एंगल 2 पलास एंगल 3, 180 डिग्री, तो एंगल 2 पलास एंगल 3, राइट हैंड साइड में 190 में यह 90 जाएगा, तो 90 डिग्री, अब फ्रॉम क्या है 1 और 2 एक्वेशन फ्रॉम एक्वेशन 1 एंड 2 क्या आएगा एंगल 1 प्लस एंगल 2 भी 90 है तू में 2 प्लस 3 भी 90 है रिजल्ट आउट हो जाएगा एंगल 1 एक्वाल जो एंगल 3 और 90 90 किसे दखें A C D और A का मतलब C अब भी अडी डी डी 90 तो इस दोनों ट्रेंगिल में आएगा इन ट्रेंगल A C D एंड ट्रेंगल C B D जहां से D पर 90 है A D C और एंगल C D B ओके दोनों 90 डिग्री और एक जो मिला वह मिला प्रूवड अबब 1 एक्वाल टू 3 वह इसमें और 3 इसमें इसके लिए रिजल लिखे प्रूवड अबब ठीक है और इसके लिए भी मन वो तो लिखे C D पर्पेंडिकुलर एगी जो गीवन पार्ट है तो इस आधार पर ट्रेंगल A, C, D सिमिलर हो गया ट्रेंगल C, B, D क्राइटेरिया का नाम हुआ A, A, सिमिलरी, D आगे बढ़ेंगे तो कोरस्पोंडिंग साइट्स प्रोपोर्पोर्शनल में जाकर के C D असक्वाइर दिखाना है तो C D असक्वाइर के लिए यहां C D लीजिए और यहां C D लीजिए तो इनके C D के कोरस्पोंडिंग B, D लीजिए और इनके C D के कोरस्पोंडिंग लीजिए A, D तो यहां से हमें मिलेगा C D असक्वाइर एक्वाइर एक्वाइर टू A, D इन्टू B, D क्या यही है CT square AD into BD आप यहाँ hence proved lift दो तो आप students क्या देखा कि very simpler way में आपने इसको solve कर दिया by similarity criteria आप तो पर दिया आगे कर question number 4 है intangle ABC यहाँ पर आपको prove करके दिखाना है ABC में एक angle को 90 degree लेकिन कुछ-कुछ बातें यहाँ दिये statement में दिया AD perpendicular BC अब जब दिया है कि आपको BAC 90 दिखाना है तो एक right angle जैसा ही figure को consider करेंगे यहाँ यह नहीं लिखेंगे और यहाँ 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 से AD perpendicular क्या है BC दिया है ओके और साथ में AD square दे दिया BD और CD यहाँ आप जो है देखिए 1 और 2 जो है लिख सकते हो आप 1, 2 और यहाँ 3 first of call क्या करेंगे कि इसी दोनों ट्रेंगिल को similar करेंगे उसी तरह से देखिए उसी का just converse है तो आप अगर नीचे से उपर जाओगे तो प्रूब हो जाएगा यह BAC 90 जो बातें दी हुई रहते हैं statement की ABC एक simple triangle है इस A triangle और इन में जो है AD perpendicular है BC और बातें जो दी हुई है AD square BD into CD यह सारी बातों को लिखे फिर जो to prove है प्रूब करना है अंगल BAC यह 90 दी आप देखिए proof में आते हैं प्रूब में क्या दिखाते हैं इन दोनों triangle को जैसा कि मैंने बताया कि similar दिखाते हैं तो इन triangle इन triangle ABD एक side रखते हैं दूसरे side A के बदले triangle C और B के बदले A और D जहां से common तो इसमें है नहीं लेकिन क्या है कि यह देखिए आपके पास में यानि कि angle ADBB90 और angle CD ADB और CDAB यह दोनों 90 देख लिखे ADB CDA 90 यह हमारे given से है और साथ में एक जो है आपके पास में जो side से proportional यानि इसमें अगर AD रखते हैं AD देखे AD तो by में क्या आएगा CD AD by CD कर लेते हैं is equal to क्या आएगा फिर BD आएगा और by AD यह कहां से देखिए तो given that given that से given that क्या है कि AD square जो है वह BD into CD के equal है तो हम इसे लिख सकते हैं AD upon CD यह देखे AD यहां से देखे AD upon CD और उसके बाद है BD upon AD square था उसका एक AD तो इस तरह से SAS से दोने ट्रेंगिल जो है ना देखो ट्रेंगल ABD यह सिमिलर हो गया ट्रेंगल CAD यह कहां से BY SAS similarity तो यहां से क्या आजाएगा देखें अंगल 1 जो है ना आप यह नहीं भी लिखेंगे तो कोई बात ने 1 और C इक्वल आ गया इसका एंगल ABD का ABD का एंगल 1 एक्वल टू इसका C एंड इसका देखें एंगल B और इसका एंगल 2 एंगल B एक्वल एंगल 2 यहां से क्या आ जाएगा एंगल 1 प्लस एंगल 2 आ जाएगा दोनों यह कहां से corresponding angles of similar triangle ऐसा लिख दीजिए तो ठीट रहेगा corresponding angles of similar triangles similar triangles अब यहां से एंगल 1 और एंगल 2 का प्लस जो है बाकी एंगल B प्लस एंगल C एंगल 1 प्लस एंगल 2 आप BAC लेखो एक्वल टू एंगल B प्लस एंगल C अब इन ट्रेंगल ABC में अगर हम एंगल संप्रोपर्टी का प्रयोग करें यानि एंगल BAC और प्लस एंगल B प्लस एंगल C जो 180 डिगरी होता है और बाइंगल संप्रोपर्टी बाइंगल संप्रोपर्टी और यहां से BAC को रखते हुए जिसको 90 डिगरी प्रूव करना है और एंगल B और एंगल C हटाना है तो दोबारा से आप एंगल BAC, BC को हटा के लिख दिए क्योंकि BAC ही तो 90 डिगरी प्रूव करके लाना है तो यहां देखिए क्या है कि एंगल B और प्लस एंगल C यह आपका एंगल BAC के इक्वल है तो यहां से 2 अप एंगल BAC आ जाएगा 180 डिगरी और 2 से दोनों साइट डिवाइट कर देंगे तो एंगल BAC जो है ना वहां आ जाएगा 90 डिगरी और इस तरह से आपने देखा कि जो भी प्रूव करना था नहीं लॉजिकली हमने उसको यहां पर प्रूव करके simpler way प्रूव करके आपको similarity criteria का यूज करके हमने इसको प्रूव करके देखा Students अब हम question no.5 देखते हैं who is any point inside a triangle ABC यह है वो point bisectors of angle AOB ओके मिला दीजिए इसको पहले यह रहा A से O, B से O, C से O सब को मिला दीए अब करता है कि bisectors AOB, BOC, COA का AOB का bisectors यह कहां-कहां मिलते हैं AB से मिल जाते हैं ठीक है यह और यह एकोल हुआ फिर इनके bisectors जो है वो मिल रहे हैं आपके और फिर इनके जो bisectors है वो मिल रहे हैं तो AB से मिलते हैं कहां? D पर BC से मिलते हैं कहां? E पर AC से मिलते हैं कहां? F पर आपको AD, B, EC आपका दिखाना है DB, EC और F First of all, Given लिखिए Given O is any point inside inside a triangle ABC the bisectors of angle AOB angle BOC and angle COA meet the sides A, B, side A, B, side B, C, side C, A in point D, E and F respectively to prove क्या दिखाना है A, D into B into C, F is equal to D, B into E, C into F एजनों की एंगिल बाइसेक्टर थरों क्या कहता है कि किसी पीट एंगिल में जब कोई जैसे यह O है तो B, O, C का एंगिल को अगर बाइसेक्ट किया जाता है तो O, B और बटे O, O, C यानि O, B upon O, C equal to B, E upon C तो stop all, हम यह O, B ट्रेंगिल में यूज करते हैं अगिल बाइसेक्टर थेोरम का फिर B, O, C में और फिर C, O, A okay, proof using angle bisector theorem angle bisector theorem in okay triangle A, O, B triangle B, O, C and triangle COA okay we get the K OD Biceps angle AOB okay which meets AB in D so यहां से क्या आएगा OA upon OB equal to 80 upon DB A bi-angle bisector theorem bi-angle bisector theorem this is equation first again okay OE bisects angle BOC inter-angle BOC meets BC in E so यहां से आजाएगा OB upon OC is equal to B upon EC okay this is equation second again when OF Bisex angle AOC meets AC in F okay therefore क्या हो जाएगा OA by OC okay OC by OA equal to CF by AF यह सारे angle bisector term से आएगा अब multiply करो multiplying respective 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 sides of all three equations 1,2,3 क्या हैगा OA upon OB into OB upon OC into OC upon OA और AD upon DB और फिर क्या हो जाएगा OB OC OB OC B upon EC BE upon EC into क्या हो जाएगा CF upon AF अब यहां से तो OA से OA cancel OC OB यानि 1 upon 1 और जब cross multiplication करेंगे तो क्या हैगा जो prove करना है AD BE CF ओके तो AD BE CF AD into BE into CF यह आएगा BD ओके यह DB into EC into F DB into EC into F तो students आपने देखा कि approved हो गया यहां आप लिख दो hence approved and simpler वे में आपने देखा कि एंगल बाइशा तरव का यूज दरके हमने इस problem को बना है question number six है question है in given figure AD is median or triangle ABC just देखिए figure missing है no problem ABC और AD median यह रहा D E and F respectively करता है कि AD B इनके जो bicector जाएंगे वह AD से और इनके जो bicector जाएंगे वह AC से कहा मिलेंगे E पर मिलेंगे और F पर मिलेंगे आपको दिखाना है कि यह जो E F है ना वो parallel है BC के ओके give and लिख दीजिए ABC is a triangle ओके और क्या है तो AD median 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 midpoint से मिलते हैं AD is median और bicector rock angle BDA और CDA BDA और CDA bisectors of angle ADB and angle ADC कहां मिलता है mid AB in D and AC in F sorry यहां D नहीं D तो median AD median है तो in E and F to prove to prove to prove करना है EF parallel BC अब आईए हम A, C, C, D A, C, D O, K using angle bisector theorem क्या है D, E and and यह हो जाएगा CD by यह अगर bisector है तो CD by DA C, D by DA A is equal to CF by AF ओके यहां आपको इसको reverse order में लिखे AD by DC AD by DC equal to AF by CF यह हो गया AD by CD क्योंकि यह bisector है इस angle ADC का यह 2 यह दोनो कहा से by angle bisector theorem अब यहां से देखे AD by DB DC DB DC दोन equal DB equal to DC DB equal to DC इस equation 1 2 2 इसको 2 रखे ओके और 3 तो from यह कहा है from equation 1 and using using question 1 in 2 and 3 तो क्या मिल जागा देखे AD मिला हुआ है DB DC जब मिल गया हमारे पास क्या मिला AE by BE और जो equal मिला AF by CF अब जब जब ट्रेंगल में आएंगे इस ट्रेंगल में इन ट्रेंगल ABC और जब sides proportional होंगे ओके point के द्वारा यानि AE by BE is equal to AF by CF तो by converse of by converse of test theorem यह आजाएगा आपका EF parallel PC आप तुडेंट्स आपने देखा easy payment जो है आपका 126 problem जो use करके अगिल by sector theorem और similarity criteria of true training is somewhere test theorem somewhere converse of test theorem so इस chapter को आप बनाने के लिए सारे theorems को learning में रखें और तभी possible है कि आप problems को exercise के problems को deal करने में आबल हो पाएएए वो भी conveniently and hope I expect आप करोगे ऐसा और आप आगे की ओर बढ़ोगे अपने मुकाम को प्राप्ट करोगे तब तक के लिए मैं यह वीडियो जो है यही पर समाप्ट करता हूँ आगे आने वाले वीडियो में फिर इसी तरह के कुछ प्राप्लेम्स आपके लिए लाएंगे तिल देंग गुडबाई हव नाइस दे